C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा सात के सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम के अंतर्गत इतिहास की ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारे अतीत भाग दो। आइए अब सुनते हैं अध्याय सात। शीर्षक है Janjatiyan, Khanabadosh और ek jagah base huye samuday. पृष्ठ संख्या बानवे। अध्याय सात। Janjatiyan, Khanabadosh और ek jagah base huye samuday. आइए अब सुनते हैं पाठ। साथियों, अध्याय दो और तीन और चार में आपने देखा कि किस प्रकार राज्यों का उत्थान और पतन हुआ। इस उठापटक के बीच ही कलाओं, दस्तकारियों और उत्पादक गतिविधियों की नई किस्में शहरों और गांवों में फल फूल रही थीं। एक लंबे अंतराल में कई महत्वपूर्ण राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन हुए, लेकिन सामाजिक परिवर्तन हर जगह एक समान नहीं थे, क्योंकि अलग-अलग किस्म के समाज अलग-अलग तरीकों से विकसित हुए। ऐसा कैसे और क्यों हुआ, यह समझना महत्वपूर्ण है। इस महाद्वीप के बड़े हिस्से में समाज वर्ण के नियमानुसार पहले से ही विभाजित था। ब्राह्मणों द्वारा सुझाए गए ये नियम बड़े-बड़े राज्यों के राजाओं द्वारा स्वीकार किए गए थे। इससे ऊंच और नीच तथा अमीर और गरीब के बीच का फासला बढ़ा। दिल्ली के सुल्तानों और मुगलों के काल में श्रेणीबद्ध समाज ज्यादा जटिल हो गया। बड़े शहरों से परे जनजातीय समाज। अलबत्ता दूसरे तरह के समाज भी उस समय मौजूद थे। उपमहाद्वीप के कई समाज ब्राह्मणों द्वारा सुझाए गए सामाजिक नियमों और कर्मकांडों को नहीं मानते थे और न ही वे कई असमान वर्गों में विभाजित थे। अक्सर ऐसे समाजों को Janjatiyan कहा जाता है। अगले पृष्ठ पर चलने से पहले इसी पृष्ठ पर दाहिनी ओर एक चित्र, और ये चित्र है जनजातीय नृत्य का, जो संताल जनजाति द्वारा किया जा रहा है। पृष्ठ संख्या बानवे। प्रत्येक जनजाति के सदस्य नातेदारी के बंधन से जुड़े होते थे। कई Janjatiyan खेती से अपना जीविकोपार्जन करती थीं। कुछ दूसरी जनजातियों के लोग शिकारी, संग्राहक और पशुपालक थे। प्रायः वे अपने निवास स्थान के प्राकृतिक संसाधनों का पूरा पूरा इस्तेमाल करने के लिए इन गतिविधियों का मिला-जुला रूप अपनाते थे। कुछ Janjatiyan Khanabadosh थीं और वे एक जगह से दूसरी जगह घूमती रहती थीं।
जनजातीय समूह संयुक्त रूप से भूमि और चरागाहों पर नियंत्रण रखते थे और अपने खुद के बताए नियमों के आधार पर परिवारों के बीच इनका बंटवारा करते थे। इस महाद्वीप के विभिन्न हिस्सों में कई बड़ी Janjatiyan फली फूली। सामान्यतः ये जंगलों, पहाड़ों, रेगिस्तानों और दूसरी दुर्गम जगहों पर निवास करती थीं। कभी-कभी जाति विभाजन पर आधारित अधिक शक्तिशाली समाजों के साथ उनका टकराव होता था। कई मायनों में इन जनजातियों ने अपनी आज़ादी को बरकरार रखा और अपनी अलहदा संस्कृति को बचाया। लेकिन जाति आधारित और जनजातीय समाज दोनों अपनी विविध किस्म की जरूरतों के लिए एक दूसरे पर निर्भर भी रहे। टकराव और निर्भरता के इस संबंध ने दोनों तरह के समाजों को धीरे-धीरे बदलने का काम भी किया। पाठ में चलने से पहले एक प्रश्न आपके लिए, और वो प्रश्न है, उपमहाद्वीप का एक भौगोलिक मानचित्र लेकर वे इलाके बताइए जहां जनजातीय लोग रहते रहे हैं। अब सुनते हैं पाठ। जनजातीय लोग कौन थे? समकालीन इतिहासकारों और मुसाफिरों ने जनजातियों के बारे में बहुत कम जानकारी दी है। कुछ अपवादों को छोड़ दें तो जनजातीय लोग भी लिखित दस्तावेज नहीं रखते थे, लेकिन समृद्ध रीति रिवाजों और वाचिक या मौखिक परंपराओं का वे संरक्षण करते थे। ये परंपराएं हर नई पीढ़ी को विरासत में मिलती थीं। आज के इतिहासकार जनजातियों का इतिहास लिखने के लिए इन वाचिक परंपराओं को इस्तेमाल करने लगे हैं। जनजातीय लोग भारत के लगभग हर क्षेत्र में पाए जाते थे। किसी भी एक जनजाति का इलाका और प्रभाव समय के साथ-साथ बदलता रहता था। कुछ शक्तिशाली जनजातियों का बड़े इलाकों पर नियंत्रण था। पंजाब में खोखर जनजाति तेरहवीं और चौदहवीं सदी के दौरान बहुत प्रभावशाली थी। यहाँ बाद में गक्खर लोग ज्यादा महत्वपूर्ण हो गए। उनके मुखिया कमाल खान गक्खर को बादशाह अकबर ने मनसबदार बनाया था। मुल्तान और सिंध में मुगलों द्वारा अधीन कर लिए जाने से पहले लंगाह और अर्धुन लोगों का प्रभुत्व अत्यंत विस्तृत क्षेत्र पर था। पृष्ठ संख्या तिरानवे।
उत्तर पश्चिम में एक और विशाल एवं शक्तिशाली जनजाति थी बलोच। ये लोग अलग-अलग मुखियों वाले कई छोटे-छोटे कुलों में बंटे हुए थे। पश्चिमी हिमालय में गड्डी गरड़ियों की जनजाति रहती थी। उपमहाद्वीप के सुदूर उत्तर पूर्वी भाग पर भी नागा, अहोम और कई दूसरी जनजातियों का पूरी तरह से प्रभुत्व था। इसी पृष्ठ पर सबसे पहले आइए नजर डालते हैं एक मानचित्र पर, फिर पाठ पर आगे चलेंगे। सबसे पहला है मानचित्र एक, और इसमें भारत के उस समय का मानचित्र है जिसमें कि प्रमुख भारतीय जनजातियों के क्षेत्र को दिखाया गया है। और नीचे एक शब्द है जिसके अर्थ को यदि हम समझ लें तो पाठ को समझने में और सुगमता होगी, और वो शब्द है कुल। इसका अर्थ है परिवारों या घरों के एक ऐसे समूह को कुल कहते हैं जो एक ही पूर्वज की संतान होने का दावा करते हैं। जनजातीय संगठन प्रायः नातेदारी या कुल संबंधी निष्ठा पर आधारित होते हैं। आइए अब सुनते हैं पाठ। मौजूदा बिहार और झारखंड के कई इलाकों में बारहवीं सदी तक चेर सरदार शाहियों का उदय हो चुका था। बादशाह अकबर के प्रसिद्ध सेनापति राजा मानसिंह ने पंद्रह में चेर लोगों पर हमला किया और उन्हें परास्त किया। उन्हें लूटकर अच्छा खासा माल इकट्ठा किया गया, लेकिन वे पूरी तरह अधीन नहीं बनाए गए। औरंगजेब के समय में मुगल सेनाओं ने चेर लोगों के कई किलों पर कब्जा किया और इस जनजाति को अपना अधीनस्थ बना लिया। पृष्ठ संख्या चौरानवे। इस क्षेत्र में रहने वाली महत्वपूर्ण जनजातियों में मुंडा और संताल थे, यद्यपि ये उड़ीसा और बंगाल में भी रहते थे। कर्नाटक और महाराष्ट्र की पहाड़ियां कोली, बेराद तथा कई दूसरी जनजातियों के निवास स्थान थे। कोली लोग गुजरात के कई इलाकों में भी रहते थे। कुछ और दक्षिण में कोरागा, वेतर, मारवार और दूसरी जनजातियों की विशाल आबादी थी। भीलों की बड़ी जनजाति पश्चिम और मध्य भारत में फैली हुई थी। सोलहवीं सदी का अंत आते आते उनमें से कई एक जगह बसे हुए खेतीहर और यहाँ तक कि जमींदार बन चुके थे। तब भी भीलों के कई कुल शिकारी संग्राहक बने रहे। मौजूदा छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश में गोंड लोग बड़ी तादाद में फैले हुए थे। पाठ में आगे चलने से पहले इसी पृष्ठ पर बाईं ओर एक चित्र, ये चित्र संख्या दो है और इसमें दर्शाया गया है रात में भील लोग हिरण का शिकार कर रहे हैं।
इसी चित्र के नीचे एक और चित्र दिया गया है और यह है चित्र संख्या तीन। और इसका विवरण इस प्रकार से है, घुमंतु व्यापारियों की श्रृंखलाएँ भारत को बाहरी दुनिया से जोड़ती थीं। यहाँ मेवा इकट्ठा करके उसे ऊंटों पर लादा जा रहा है। मध्य एशिया के व्यापारी ऐसी वस्तुएँ भारत लाते थे और बंजारे एवं अन्य व्यापारी उन्हें स्थानीय बाजारों तक पहुंचाते थे। आइए अब सुनते हैं पाठ। Khanabadosh और घुमंतु लोग कैसे रहते थे? Khanabadosh चरवाहे अपने जानवरों के साथ दूर दूर तक घूमते थे। उनका जीवन दूध और अन्य पशुचारी उत्पादों पर निर्भर था। वे खेतीहर गृहस्थों से अनाज, कपड़े, बर्तन और ऐसी ही चीजों के लिए ऊन, घी इत्यादि का विनिमय भी करते थे। पृष्ठ संख्या पंचानवे। कुछ Khanabadosh अपने जानवरों पर सामानों की ढुलाई का काम भी करते थे। एक जगह से दूसरी जगह आते जाते वे सामानों की खरीद फरोख्त भी करते थे। बंजारा लोग सबसे महत्वपूर्ण व्यापारी Khanabadosh थे। उनका कारवां टांडा कहलाता था। सुल्तान अलाउद्दीन खलजी, जिसका वृतांत अध्याय तीन में मिलता है, बंजारों का ही इस्तेमाल नगर के बाजारों तक अनाज की ढुलाई के लिए करते थे। बादशाह जहांगीर ने अपने संस्मरणों में लिखा है कि बंजारे विभिन्न इलाकों से अपने बैलों पर अनाज ले जाकर शहरों में बेचते थे। सैन्य अभियानों के दौरान वे मुगल सेना के लिए खाद्यान्नों की ढुलाई का काम करते थे। किसी भी विशाल सेना के लिए एक लाख बैल अनाज ढोते होंगे। इसके बाद है एक बॉक्स, लेकिन बॉक्स से पहले इस समय कुछ बातों को और आइए जान लें। और इस समय हम जानकारी लेने जा रहे हैं Khanabadosh और भ्रमणशील समूहों का। ये किनको कहते हैं, सुनते हैं। Khanabadosh घुमंतु लोग होते हैं। इनमें से कई पशुचारी होते हैं जो अपनी रेवड़ और पशुवृंद के साथ एक चारागाह से दूसरे चारागाह घूमते रहते हैं। इसी तरह दस्तकार, फेरी वाले और नृतक, गायक एवं अन्य तमाशबीन भ्रमणशील समूह अपना काम धंधा करते करते एक जगह से दूसरी जगह की यात्रा करते रहते हैं। Khanabadosh और भ्रमणशील समूह दोनों अक्सर उस जगह लौट कर आते हैं जहां उन्होंने पिछले साल दौरा किया था।
और इसी पृष्ठ पर अब एक बॉक्स, और आइए इस समय सुनते हैं बॉक्स में क्या बताया गया है। बॉक्स का शीर्षक है बंजारे। सत्रहवीं सदी के आरंभ में भारत आने वाले एक अंग्रेज़ व्यापारी पीटर मंडी ने बंजारों का वर्णन किया। वर्णन इस प्रकार से है। सुबह हमारी मुलाकात बंजारों की एक टांडा से हुई, जिसमें चौदह हज़ार बैल थे। सारे पशु गेहूँ और चावल जैसे अनाजों से लदे हुए थे। ये बंजारे लोग अपनी पूरी घर गृहस्थी, बीवी और बच्चे अपने साथ लेकर चलते हैं। एक टांडा में कई परिवार होते हैं। उनका जीने का तरीका उन भारवाहकों से मिलता जुलता है जो लगातार एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं। गाय बैल उनके अपने होते हैं। कई बार वे सौदागरों द्वारा भाड़े पर नियुक्त किए जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर वे खुद सौदागर होते हैं। अनाज जहाँ सस्ता उपलब्ध है, वहाँ से वे खरीदते हैं और उस जगह ले जाते हैं जहाँ वह महँगा है। वहाँ से वे फिर ऐसी चीज़ें लाद लेते हैं जो किसी और जगह मुनाफे के साथ बेची जा सकती है। टांडा में छह से सात सौ लोग तक हो सकते हैं। वे एक दिन में छह या सात मील से ज़्यादा सफ़र नहीं करते, यहाँ तक कि ठंडे मौसम में भी। अपने गाय बैलों पर से सामान उतारने के बाद वे उन्हें चरने के लिए खुला छोड़ देते हैं, क्योंकि यहाँ ज़मीन पर्याप्त है और उन्हें रोकने वाला कोई नहीं। और अंत में एक प्रश्न आपके लिए, और प्रश्न है पता करें कि आजकल गाँव से शहरों तक अनाज ले जाने का काम कैसे होता है? बंजारों के तौर तरीकों से यह किन मायनों में भिन्न या समान है? पृष्ठ संख्या छियानवे। कई पशुचारी Janjatiyan मवेशी और घोड़ों जैसे जानवरों को पालने पोसने और संपन्न लोगों के हाथ उन्हें बेचने का काम करती थीं। छोटे मोटे फेरी वालों की विभिन्न जातियाँ भी एक गाँव से दूसरे गाँव भ्रमण करती थीं। ये लोग रस्सी, सरकंडे की चीज़ें, फूस की चटाई और मोटे बोरे जैसे माल बनाते और बेचते थे। कभी-कभी भिक्षुक लोग भी घुमंतु सौदागरों का काम करते थे। नर्तकों, गायकों और अन्य तमाशबीनों की भी जातियाँ थीं, जो विभिन्न नगरों और गाँवों में कमाई के लिए अपनी कला का प्रदर्शन करती थीं।
पाठ में आगे जाने से पहले यहाँ पर एक चित्र, ये है चित्र संख्या चार, और ये चित्र है कांस्य मगरमच्छ की, जिसको बनाने वाले लोग कुट्टिया कोंड जनजाति के हैं, जो उड़ीसा में रहते हैं। आइए सुनते हैं पाठ। बदलता समाज, नई जातियाँ और श्रेणियाँ। जैसे जैसे अर्थव्यवस्था और समाज की जरूरतें बढ़ती गईं, नए हुनर वाले लोगों की आवश्यकता बढ़ी। वर्णों के भीतर छोटी छोटी जातियाँ उभरने लगीं। उदाहरण के लिए ब्राह्मणों के बीच नई जातियाँ सामने आईं। दूसरी ओर कई जनजातियों और सामाजिक समूहों को जाति विभाजित समाज में शामिल कर लिया गया और उन्हें जातियों का दर्जा दे दिया गया। विशेषज्ञता प्राप्त शिल्पियों, सुनार, लोहार, बढ़ई और राजमिस्त्री को भी ब्राह्मणों द्वारा जातियों के रूप में मान्यता दे दी गई। वर्ण की बजाय जाति समाज के संगठन का आधार बनी। और अब इस समय हमारे सामने है एक बॉक्स। बॉक्स का शीर्षक है जाति पर विचार विमर्श। वर्तमान तमिलनाडु तिरुचिरापल्ली तालुक में स्थित उडियाकोंडन उदयार के बारहवीं शताब्दी के अभिलेख में ब्राह्मणों की एक सभा के विचार विमर्श का वर्णन मिलता है, जिसका उल्लेख हमें इसी पुस्तक के अध्याय दो में मिलेगा। वे रथकारों की सामाजिक स्थिति पर विचार विमर्श कर रहे थे। रथकारों का अर्थ हुआ रथ बनाने वाले लोग। उन्होंने इस जाति के कामकाज तय किए, जिनमें वास्तुकला, रथों और गाड़ियों का निर्माण, मंदिर द्वार बनाना, मूर्तियाँ स्थापित करना, बलि के लिए लकड़ियों से बने साज सामान तैयार करना, मंडप बनाना और राजा के लिए जेवर बनाना शामिल थे। पृष्ठ संख्या सत्तानवे। ग्यारहवीं और बारहवीं सदी तक आते आते क्षत्रियों के बीच नए राजपूत गोत्रों की ताकत में काफ़ी इजाफा हुआ। वे हूण, चंदेल, चालुक्य और कुछ दूसरी वंश परंपराओं से आते थे। इनमें से कुछ पहले Janjatiyan से आते थे और बाद में कई कुल राजपूत मान लिए गए। धीरे धीरे उन्होंने पुराने शासकों की जगह ले ली, विशेषतः कृषि वाले क्षेत्रों में। यहाँ कई तरह के परिवर्तन हो रहे थे और शासकों ने शक्तिशाली राज्यों के निर्माण में अपनी संपदा का इस्तेमाल किया।
शासकों के रूप में राजपूत गोत्रों के उदय के उदाहरण का जनजातीय लोगों ने अनुसरण किया। धीरे धीरे ब्राह्मणों के समर्थन से कई Janjatiyan जाति व्यवस्था का हिस्सा बन गईं। लेकिन केवल प्रमुख जनजातीय परिवार ही शासक वर्ग में शामिल हो पाए। उनकी बहुसंख्यक आबादी समाज की छोटी जातियों में ही जगह बना पाई। दूसरी तरफ़ पंजाब, सिंध और उत्तर पूर्वी सरहद की प्रभुत्वशाली जनजातियों ने काफ़ी पहले इस्लाम को अपना लिया था। वे जाति व्यवस्था को नकारते रहे। सनातनी हिंदू धर्म के द्वारा प्रस्तावित गैर बराबरी वाली सामाजिक व्यवस्था इन इलाकों में बड़े पैमाने पर स्वीकार नहीं की गई। राज्यों की उत्पत्ति जनजातीय लोगों के बीच हुए सामाजिक बदलाव से गहराई से संबंधित है। हमारे इतिहास के इस महत्वपूर्ण हिस्से के दो उदाहरण दिए जा रहे हैं। उदाहरणों पर चलने से पहले सबसे पहले एक चित्र, यह है चित्र संख्या पाँच, जो एक गोंड महिला का चित्र है। यहाँ पर कुछ और शब्द दिए हुए हैं। इन शब्दों के अर्थ को जान लेते हैं। ये शब्द हैं स्थानांतरीय कृषि, जिसका अर्थ है किसी वन प्रांत के पेड़ों और झाड़ियों को पहले काटा और जलाया जाता है। उसकी राख में ही फ़सल बो दी जाती है। जब यह ज़मीन अपनी उर्वरता खो देती है, तब ज़मीन का दूसरा टुकड़ा साफ़ किया जाता है और इसी तरह से फ़सल उगाई जाती है। अब आइए सुनते हैं पाठ। नज़दीक से एक नज़र। गोंड। गोंड लोग गोंडवाना नामक विशाल वन प्रदेश में रहते थे। वे स्थानांतरीय कृषि, अर्थात जगह बदल बदल कर खेती करते थे। विशाल गोंड जनजाति कई छोटे छोटे कुलों में भी बंटी हुई थी। प्रत्येक कुल का अपना राजा या राय होता था। जिस समय दिल्ली के सुल्तानों की ताकत घट रही थी, उसी समय कुछ बड़े गोंड राज्य छोटे गोंड सरदारों पर हावी होने लगे थे। अकबर के शासनकाल के एक इतिहास अकबरनामा में उल्लिखित है कि गढ़ कटंगा के गोंड राज्य में सत्तर हज़ार गाँव थे। इन राज्यों की प्रशासनिक व्यवस्था केंद्रीकृत हो रही थी। राज्य गढ़ों में विभाजित थे। हर गढ़ किसी खास गोंड कुल के नियंत्रण में था। पृष्ठ संख्या सत्तानवे। ये पुनः चौरासी गाँवों की इकाइयों में विभाजित होते थे, जिन्हें चौरासी कहा जाता था। चौरासी का उपविभाजन बरहोतों में होता था, जो बारह बारह गाँवों को मिलाकर बनते थे।
बड़े राज्यों के उदय ने गोंड समाज के चरित्र को बदल डाला। उनका मूलतः बराबरी वाला समाज धीरे धीरे असमान सामाजिक वर्गों में विभाजित हो गया। ब्राह्मण लोगों ने गोंड राजाओं से अनुदान में भूमि प्राप्त की और अधिक प्रभावशाली बन गए। गोंड सरदारों को अब राजपूतों के रूप में मान्यता प्राप्त करने की चाहत हुई। इसलिए गढ़ कटंगा के गोंड राजा अमन दास ने संग्राम शाह की उपाधि धारण की। उसके पुत्र दलपत ने महोबा के चंदेल राजपूत राजा सालबाहन की पुत्री राजकुमारी दुर्गावती से विवाह किया। दलपत की मृत्यु कम उम्र में ही हो गई। रानी दुर्गावती बहुत योग्य थी और उसने अपने पाँच साल के पुत्र वीर नारायण के नाम पर शासन की कमान संभाली। उसके समय में राज्य का और अधिक विस्तार हुआ। 1565 में आसिफ खान के नेतृत्व में मुगल सेनाओं ने गढ़ कटंगा पर हमला किया। रानी दुर्गावती ने इसका जमकर सामना किया। उसकी हार हुई और उसने समर्पण करने की बजाय मर जाना बेहतर समझा। उसका पुत्र भी तुरंत बाद लड़ता हुआ मारा गया। इसी पृष्ठ पर आ, सबसे पहले नजर डालते हैं एक मानचित्र पर। सबसे पहला मानचित्र है और ये मानचित्र है गोंडवाना क्षेत्र का। इस मानचित्र में आप गोंडवाना के पूरे क्षेत्र को देख सकते हैं। और इसी पृष्ठ पर और एक चित्र हम देखते हैं, चित्र संख्या छह, और इसके बारे में लिखा है एक नक्काशीदार दरवाजा, गोंड जनजाति, बस्तर क्षेत्र, मध्य प्रदेश। पृष्ठ संख्या निन्यानवे। गढ़ कटंगा एक समृद्ध राज्य था। इसने हाथियों को पकड़ने और दूसरे राज्यों में उनका निर्यात करने के व्यापार में खासा धन कमाया। जब मुगलों ने गोंडों को हराया तो उन्होंने लूट में बेशकीमती सिक्के और हाथी बहुतायत में हथिया लिए। उन्होंने राज्य का एक भाग अपने कब्जे में ले लिया और शेष वीर नारायण के चाचा चंदर शाह को दे दिया। गढ़ कटंगा के पतन के बावजूद गोंड राज्य कुछ समय तक चलता रहा, लेकिन वे काफी कमजोर हो गए और बाद में अधिक शक्तिशाली बुंदेलों और मराठों के खिलाफ उनके संघर्ष असफल रहे। यहाँ एक बॉक्स और उसमें आपके लिए कुछ है चर्चा करने के लिए। सुनते हैं, चर्चा करें, मुगल लोग गोंड प्रदेश पर कब्जा करना क्यों चाहते थे?
अब सुनते हैं पाठ। अहोम। अहोम लोग मौजूदा म्यांमार से आकर तेरहवीं सदी में ब्रह्मपुत्र घाटी में आ बसे। उन्होंने भूइयां यानी भूस्वामी लोगों की पुरानी राजनीतिक व्यवस्था का दमन करके नए राज्य की स्थापना की। सोलहवीं सदी के दौरान उन्होंने चुटियों यानी 1523 और कोच हाजो यानी 1521 के राज्यों को अपने राज्य में मिला लिया। उन्होंने कई अन्य जनजातियों को भी अधीन कर लिया। अहोमों ने एक बड़ा राज्य बनाया और इसके लिए 1530 के दशक में ही इतने वर्षों पहले आग्नेय अस्त्रों का इस्तेमाल किया। 1660 तक आते आते वे उच्च स्तरीय बारूद और तोपों का निर्माण करने में सक्षम हो गए थे। लेकिन अहोम लोगों को दक्षिण पश्चिम से कई आक्रमणों का सामना करना पड़ा। सोलह में मीर जुमला के नेतृत्व में मुगलों ने अहोम राज्य पर हमला किया। बहादुरी से सामना करने के बावजूद अहोम लोगों की पराजय हुई, लेकिन उस क्षेत्र पर मुगलों का प्रत्यक्ष नियंत्रण ज़्यादा समय तक बना नहीं रह सका। अहोम राज्य बेगार पर निर्भर था। राज्य के लिए जिन लोगों से जबरन काम लिया जाता था, वे पाइक कहलाते थे। अहोम राज्य में एक जनगणना की गई थी। प्रत्येक गाँव को अपनी बारी आने पर निश्चित संख्या में पाइक भेजने होते थे। इसके लिए जनगणना के बाद सघन आबादी वाले इलाकों से कम आबादी वाले इलाकों में लोगों को स्थानांतरित किया गया था। अगले पृष्ठ में चलने से पहले इसी पृष्ठ पर सबसे नीचे मानचित्र संख्या तीन और इस मानचित्र में पूर्वी भारत की जनजातियों के स्थानों को दिखाया गया है। पृष्ठ संख्या सौ। इस प्रकार अहोम कुल टूट गए। सत्रहवीं शताब्दी का पूर्वार्ध पूरा होते होते प्रशासन खासा केंद्रीकृत हो चुका था। लगभग सभी वयस्क पुरुष युद्ध के दौरान सेना में अपनी सेवाएँ प्रदान करते थे। दूसरे समय में वे बाँध, सिंचाई व्यवस्था इत्यादि के निर्माण या अन्य सार्वजनिक कार्यों में जुटे रहते थे। अहोम लोग चावल की खेती के नए तरीके भी अमल में लाए। अहोम समाज कुलों में विभाजित था, जिन्हें खेल कहा जाता था। वहाँ दस्तकारों की बहुत कम जातियाँ थीं, इसलिए अहोम क्षेत्र में दस्तकार निकटवर्ती क्षेत्रों से आए थे।
एक खेल के नियंत्रण में प्रायः कई गाँव होते थे। किसान को अपने ग्राम समुदाय के द्वारा ज़मीन दी जाती थी। समुदाय की सहमति के बगैर राजा तक इसे वापस नहीं ले सकता था। शुरुआत में अहोम लोग अपने जनजातीय देवताओं की उपासना करते थे, लेकिन सत्रहवीं सदी के पूर्वार्ध में ब्राह्मणों के प्रभाव में बढ़ोतरी हुई। मंदिरों और ब्राह्मणों को राजा के द्वारा भूमि अनुदान में दी गई। शिव सिंह, जिसका काल 1714 से 44 तक का है, उसके काल में हिंदू धर्म वहाँ का प्रधान धर्म बन गया था। लेकिन अहोम राजाओं ने हिंदू धर्म को अपनाने के बाद अपनी पारंपरिक आस्थाओं को पूरी तरह से नहीं छोड़ा था। इसी पृष्ठ पर चित्र संख्या सात और चित्र संख्या सात में दिखाया गया है कान के आभूषण, कबोई, नागा जनजाति, मणिपुर। और साथ में एक प्रश्न भी है, आपके विचार में मुगलों ने अहोम प्रदेश को जीतने का प्रयास क्यों किया? आइए अब सुनते हैं पाठ। अहोम समाज एक अत्यंत परिष्कृत समाज था। कवियों और विद्वानों को अनुदान में ज़मीन दी जाती थी। नाट्य कर्म को प्रोत्साहन दिया जाता था। संस्कृत की महत्वपूर्ण कृतियों का स्थानीय भाषा में अनुवाद किया गया था। बुरंजी नामक ऐतिहासिक कृतियों को पहले अहोम भाषा में और फिर असमिया में लिखा गया था। निष्कर्ष। जिस युग की हम चर्चा करते आए हैं, उस युग के दौरान उपमहाद्वीप में काफ़ी सामाजिक परिवर्तन हुआ। वर्ण आधारित समाज और जनजातीय लोग एक दूसरे के साथ लगातार संपर्क में आते रहे। इस आदान प्रदान ने दोनों तरह के समाजों में अनुकूलन और बदलाव की प्रक्रिया चलाई। बहुत सी विभिन्न प्रकार की Janjatiyan थीं और उन्होंने विभिन्न प्रकार की जीविकाएँ अपनाई। कालांतर में उनमें से कई जाति आधारित समाज में शामिल हो गईं, लेकिन कईयों ने जाति व्यवस्था और सनातनी हिंदू धर्म दोनों को ही नकार दिया। कुछ जनजातियों ने सुसंगठित प्रशासनिक व्यवस्था वाले विस्तृत राज्यों की स्थापना की। पृष्ठ संख्या 101। इस तरह वे राजनीतिक रूप से ताकतवर हो गए। इसने उन्हें बृहत्तर और अधिक जटिल राज्यों और साम्राज्यों के साथ संघर्ष की स्थिति में ला खड़ा किया।
और अब यहाँ एक बॉक्स बॉक्स का शीर्षक है मंगोल। आइए सुनते हैं। अपने एटलस में मंगोलिया ढूंढिए। इतिहास में सबसे प्रसिद्ध पशुचारी और शिकारी संग्राहक जनजाति मंगोलों की थी। वे मध्य एशिया के घास के मैदानों, यानी स्टेपी और थोड़ा उत्तर की ओर के वन प्रांतों में बसे हुए थे। 1206 में चंगेज खान ने मंगोल और तुर्की Janjatiyan में एकता पैदा करके उन्हें एक शक्तिशाली सैन्य बल में बदल डाला। अपनी मृत्यु के समय, जो 1227 में हुई, वह एक सुविस्तृत प्रदेश का शासक था। उसके उत्तराधिकारियों ने एक विशाल साम्राज्य खड़ा किया। अलग-अलग समय में इसके अंतर्गत रूस, पूर्वी यूरोप और चीन तथा मध्य पूर्व का खासा बड़ा हिस्सा शामिल था। मंगोलों के पास सुसंगठित सैन्य एवं प्रशासनिक व्यवस्थाएँ थीं। ये विभिन्न जातीय और धार्मिक समूहों के समर्थन पर आधारित थीं। कल्पना करें, आप एक ऐसे Khanabadosh samuday के सदस्य हैं जो हर तीन महीने बाद अपना निवास स्थान बदलता है। इसका आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? फिर से याद करें। एक, यहाँ दो स्तंभ दिए गए हैं और इन दोनों स्तंभों में अलग-अलग शब्द हैं। आपको इन शब्दों के बीच, यानी स्तंभ एक और स्तंभ दो के बीच मेल बिठाना है। तो आइए सबसे पहले सुनते हैं स्तंभ एक। स्तंभ एक, गढ़, टांडा, श्रमिक, कुल, शिव सिंह, दुर्गावती। और अब सुनते हैं स्तंभ दो, खेल, चौरासी, कारवां, गढ़ कटंगा, अहोम राज्य, पाइक। पृष्ठ संख्या 102। सबसे पहले बीज शब्द। आइए बीज शब्दों को सुनते हैं। बीज शब्दों से तात्पर्य है, ये वो शब्द हैं जिनका प्रयोग इस अध्याय में किया गया है। आइए उन शब्दों को पहले सुने। शब्द हैं वर्ण, जाति, टांडा, गढ़, चौरासी, बरहोत, भुइयां, पाइक, खेल, बुरंजी, जनगणना।
और आइए अब सुनते हैं प्रश्न। दो, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। क, वर्णों के भीतर पैदा होती नई जातियाँ खाली स्थान कहलाती थीं। ख, खाली स्थान अहोम लोगों द्वारा लिखी गई ऐतिहासिक कृतियाँ थीं। ग, खाली स्थान ने इस बात का उल्लेख किया है कि गढ़ कटंगा में सत्तर हज़ार गाँव थे। घ, बड़े और ताकतवर होने पर जनजातीय राज्यों ने खाली स्थान और खाली स्थान को भूमि अनुदान दिए। तीन, सही या गलत बताइए। क, जनजातीय समाजों के पास समृद्ध वाचक परंपराएँ थीं। ख, उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी भाग में कोई जनजातीय समुदाय नहीं था। ग, गोंड राज्यों में अनेक नगरों को मिलाकर चौरासी बनता था। घ, भील उपमहाद्वीप के उत्तर पूर्वी भाग में रहते थे। चार, Khanabadosh पशु चारकों और एक जगह बसे हुए खेतीहरों के बीच किस तरह का विनिमय होता था? बताइए। आइए समझें। पाँच, अहोम राज्य का प्रशासन कैसे संगठित था? छह, वर्ण आधारित समाज में क्या परिवर्तन आए? पृष्ठ संख्या 103। सात, एक राज्य के रूप में संगठित हो जाने के बाद जनजातीय समाज कैसे बदला? आइए विचार करें। आठ, क्या बंजारे लोग अर्थव्यवस्था के लिए महत्वपूर्ण थे? नौ, गोंड लोगों का इतिहास अहोमों के इतिहास से किन मायनों में भिन्न था? क्या कोई समानता भी थी? आइए करके देखें। दस, एक मानचित्र पर इस अध्याय में उल्लिखित जनजातियों के इलाकों को चिन्हित करें। किन्हीं दो के संबंध में यह चर्चा करें कि क्या उनके जीविकोपार्जन का तरीका अपने अपने इलाकों की भौगोलिक विशेषताओं और पर्यावरण के अनुरूप था।
ग्यारह, जनजातीय समूहों के संबंध में मौजूदा सरकारी नीतियों का पता लगाएँ और उनके बारे में एक बहस का आयोजन करें। बारह, उपमहाद्वीप में वर्तमान Khanabadosh पशुचारी समूहों के बारे में और पता लगाएँ। वे कौन से जानवर रखते हैं? वे प्रायः किन इलाकों में जाते रहते हैं? यहाँ अध्याय सात समाप्त हुआ। अभी आप सुन रहे थे सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम के अंतर्गत ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारे अतीत भाग दो का सातवां अध्याय। शीर्षक था, Janjatiyan, Khanabadosh और ek jagah base huye samuday. वाचन स्वर अजीत होरो, निर्माण सहयोग शानू मुक्सीम, निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.